नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में अपराधियों पर नकेल कसने के लिए, बिहार में अपराध पर अंकुश लगाने के लिए Bihar Police प्रशासन और एक्टिव हो गई है, ताकि बिहार में जिस तरह से अपराधों की संख्या बढ़ती जा रही है, अपराधियों का मनोबल हाई होता जा रहा है, उस पर किस तरह नकेल कसा जाए। इसे लेकर बीते दिनों पटना पुलिस मुख्यालय द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक toll free number Bihar police प्रशासन द्वारा जारी किया गया। आप अब इस टोल फ्री नंबर पे कॉल करके अपने एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं। आपको क्या असुविधा हो रही है ये आप तुरंत कह सकते हैं और इस पर त्वरित कार्रवाई भी पुलिस प्रशासन द्वारा की जाएगी। तो देखिए, बिहार में अपराधियों को किस तरह से नियंत्रित किया जा सके, बिहार में किस तरह से आपराधिक घटनाओं को कम किया जा सके, इसके लिए Bihar Police पुलिस विभाग जो है, Bihar Police प्रशासन जो है, वो लगातार अलग-अलग तरीके आ रही है। बढ़ते आपराधिक वारदातों के बाद सरकार एक्टिव मोड में आ गई है। अपराध को रोकने और अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाने में पुलिस लग गई है। इसी क्रम में पुलिस मुख्यालय की ओर से लूट, हत्या और दुष्कर्म जैसे गंभीर अपराधों की सूचना देने के लिए अलग टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। अब ऐसे अपराध की सूचना एक चार चार तीन दो पर आप दे सकते हैं। सूचना देने वाले का नाम गुप्त रखा जाएगा। इस नंबर पर बिहार सहित देश के किसी भी कोने से लोग बिहार में अपराध या अपराधियों से जुड़ी सूचनाएं Bihar Police के साथ साझा कर सकेंगे। यह टोल फ्री नंबर 24 घंटे कार्यरत रहेगा। पुलिस मुख्यालय ने इस विशेष नंबर पर आने वाले सभी कॉल का को अटेंड करने से लेकर इस पर विधिवत कार्रवाई सुनिश्चित किए जाने को लेकर विशेष टीम भी गठित कर दी है। Bihar Police के एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार ने सोमवार को नियमित ब्रीफिंग में बताया कि टोल फ्री नंबर सिर्फ अपराध व अपराधियों से जुड़ी सूचनाएं पुलिस के साथ साझा करने को लेकर लॉन्च किया गया है। इस नंबर पर फेक करेंसी, मानव तस्करी, ड्रग्स या किसी गंभीर अपराध या अपराधी आदि से संबंधित सूचनाएं दी जा सकती है। सूचना देने वाले का नाम गोपनीय रखते हुए कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। अगर सूचना देने वाला व्यक्ति इनाम का दावा करेगा तो उनको इनाम भी दिया जाएगा। एडीजी ने स्पष्ट रूप से कहा कि इस नंबर पर इमरजेंसी सूचनाएं नहीं ली जाएगी। इमरजेंसी के लिए डायल 112 नंबर पहले से कार्यरत है। इसके अलावा साइबर के लिए 1930 और मद्य निषेध से जुड़ी सूचनाएं देने के लिए पहले की तरह 15545 टोल फ्री नंबर भी सूचनाएं ली जाती है। पुलिस मुख्यालय की ओर से बताया गया कि इमरजेंसी कंप्लेंट नंबर नहीं है। पुलिस मुख्यालय का एक बाईस इमरजेंसी कॉल नंबर है, इस पर कॉल किया जा सकता है। बड़ी अपराधी घटनाओं की जानकारी देने के लिए 14432 नंबर को डायल करें। 14432 पर कार्रवाई के लिए विशेष टीम गठित किया जाएगा।
में आने से पहले Bihar Police ने बिहार के लोगों को अपराध रोकने के लिए नई सौगात नया हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से दिया है। आने वाले समय में पूरे देश से इस नंबर से जुड़े लोग जुड़े जाएंगे। इतना ही नहीं, 24 घंटे सातों दिन इस नंबर पर शिकायत दर्ज होंगे। मुख्यालय JSgangwar ने लोगों से अपील की कि सिर्फ बड़े आपराधिक घटनाओं की शिकायत इस टोल फ्री नंबर पर दी जा सकती है। उधर सोशल मीडिया के विभिन्न प्लेटफॉर्म Facebook, Twitter, इंस्टाग्राम पर Bihar Police की पहुंच बढ़ रही है। Bihar Police के आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडलों के फॉलोअर्स की संख्या करीब 10 लाख यानी 1 मिलियन पहुंच गई है। Bihar Police के Facebook अकाउंट पर सबसे अधिक 5 लाख फॉलोअर्स हैं। एडीजी मुख्यालय JSgangwar ने सोमवार को बताया कि जनवरी में Bihar Police के Facebook अकाउंट पर मात्र तैंतालीस हजार फॉलोअर्स थे, जिनकी संख्या अब 5 लाख हो गई है। बिहार में आपराधिक और बड़े आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए, बड़े आपराधिक घटनाओं को रोकने के लिए और उनकी, आ, उनकी जो जानकारी है उसे प्राप्त करने के लिए पुलिस विभाग द्वारा एक टोल फ्री नंबर जारी किया गया और ये टोल फ्री नंबर अब पूरे देश भर में फैलाया जाएगा ताकि देश भर के लोग इससे जुड़ जा सके। इतना ही नहीं, आप इस टोल फ्री नंबर पे बड़े आपराधिक घटनाओं के बारे में जानकारी दे सकेंगे और ये टोल फ्री नंबर जो है वो 24/7 यानी सातों दिन 24 घंटा कार्यरत रहेगी। इतना ही नहीं, जो जानकारी देंगे उनकी, आ, सूचना गुप्त रखी जाएगी और अगर वो जानकारी देने वाला व्यक्ति इनाम का डिमांड करता है तो उसे इनाम भी दी जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.